नमस्कार, मैं हूं शिल्पी और आप सभी देख रहे हैं LNI. lucknow में बीते दिन लखनऊ गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस गठित की। बता दें कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में odisha में indian army के मंगेतर के साथ यौन उत्पीड़न मामले पर लखनऊ गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी द्वारा आवाज उठाने का कार्य किया गया। इस गंभीर मुद्दे पर न सिर्फ आवाज उठाई गई बल्कि odisha सरकार, uttarpradesh सरकार और साथ ही केंद्रीय सरकार से कड़ी कार्रवाई करने की भी मांग की गई। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कमेटी ने भुवनेश्वर के bharatpur policestation police कर्मियों के खिलाफ ऐसे मुद्दों पर चर्चाएं की जिनको लेकर आगे बड़ी कार्रवाई की जा सकती है। वहीं इस मामले से सिख समुदाय के लोगों के अंदर काफी रोष देखा जा सकता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान लखनऊ प्रबंधन कमेटी द्वारा किन किन मुद्दों पर और क्या-क्या चर्चाएं हुई, आइए जानते हैं LNI के इस रिपोर्ट में।
लखनऊ गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अध्यक्ष राजिंदर सिंह बग्गा, महासचिव हरपाल सिंह जग्गी, कानूनी सलाहकार जसबीर सिंह राजू बख्शी एडवोकेट ने odisha सरकार से bharatpur police थाने के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है। कमेटी ने हाल ही में odisha में एक महिला वकील जो भारतीय सेना के captain गुरवंश सिंह गोसल की मंगेतर और ब्रिगेडियर अंतर्यामी प्रधान की बेटी है, के साथ पुलिस अधिकारियों द्वारा किए गए अत्याचारों की निंदा की है। घटना की रात वहां मौजूद सभी पुलिसकर्मियों के खिलाफ हत्या के प्रयास, छेड़छाड़ और यौन उत्पीड़न के तहत fir दर्ज कराने की मांग की गई है। कमेटी के महासचिव हरपाल सिंह जग्गी तथा जसबीर सिंह राजू बख्शी एडवोकेट ने कहा कि odisha सरकार और police हमेशा से राज्य के नागरिकों, खासतौर से सिख समुदाय और बाहरी लोगों के साथ रूखा और क्रूर व्यवहार करते हैं। लखनऊ गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अध्यक्ष राजिंदर सिंह बग्गा ने कहा कि odisha में कानून व्यवस्था का कोई अस्तित्व नहीं है। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक और मुख्यमंत्री मोहन चरण मांझी के शासनकाल में police आम नागरिकों पर अत्याचार करने में संलिप्त रही है। यह जंगल राज है जहां जिसकी लाठी उसकी भैंस का नियम चलता है। कमेटी के कानूनी सलाहकार जसबीर सिंह राजू बख्शी ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने पूरे भारत में police थानों में नाइट विजन सीसीटीवी कैमरों की स्थापना का निर्देश दिया है, जिनकी रिकॉर्डिंग कम से कम छह महीने तक रखनी अनिवार्य है। महिला वकील के साथ हुए यौन उत्पीड़न और मारपीट की घटना में police अधिकारियों ने बड़ी क्रूरता का परिचय दिया है और इस बार बार काउंसिल ऑफ india को हस्तक्षेप करना चाहिए। कमेटी के प्रवक्ता सरदार सतपाल सिंह मीत, तेजपाल सिंह रोमी और उपाध्यक्ष इंदर सिंह ने कहा कि bharatpur policestation के पांच police अधिकारियों का निलंबन महज एक औपचारिकता है। odisha सरकार और police का रवैया विशेष रूप से सिख समुदाय के प्रति हमेशा से कठोर रहा है। हम राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और भारत के मुख्य न्यायाधीश से इस मामले में न्याय की अपील करते हैं। सभी दोषी पुलिसकर्मियों पर हत्या के प्रयास, छेड़छाड़ और यौन उत्पीड़न के तहत आपराधिक मामले दर्ज कराए जाने की अपील करते हैं। साथ ही उन पुलिसकर्मियों को बर्खास्त किया जाए। इस संदर्भ में लखनऊ गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का ज्ञापन माननीय राष्ट्रपति, माननीय प्रधानमंत्री, माननीय मुख्यमंत्री odisha और uttarpradesh सरकार को तथा बार काउंसिल ऑफ india को भेजा जा रहा है।
तो ऐसे ही खबरों से जुड़ने के लिए व उन्हें जानने के लिए देखते रहिए LNI.